Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. So friends, आज की वीडियो में हम वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर Swing trading के लिए छह Best Stocks देखने वाले हैं। इन छह स्टॉक्स में से आपको दो Breakout stocks देखने के लिए मिलेगा, दो आपको रिटेल स्टॉक्स देखने के लिए मिलेगा और दो स्टॉक्स ऐसे हैं जो ब्रेकआउट नहीं दिया है बट ब्रेकआउट देने के कंडीशन में है। तो आज हम जो जो सेक्टर से स्टॉक्स को देखने वाले हैं, एक तो है फाइनेंस सेक्टर से, ऑटो सेक्टर से एंड एनर्जी सेक्टर से आज हम छह Best Stocks देखने वाले हैं। लेकिन उसके पहले हम dollar index, crude oil and इनका भी चार्ट देखेंगे, बिकॉज आपको भी पता है कि इन तीनों का अपोजिट डायरेक्शन हमारी इंडियन मार्केट चलता है, इसलिए इन तीनों को एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। एंड उसके साथ MSCI इमर्जिंग मार्केट को देखेंगे जो हमारी इंडियन मार्केट को सपोर्ट करते हैं, एंड निफ्टी एंड Banknifty को भी एनालिसिस कर लेंगे और पिछले जो जो स्टॉक्स दिए थे उन सारे स्टॉक्स का एक झलक देख लेंगे। तो चलिए लेट ना करके चलते अभी हम स्क्रीन पे। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नहीं हो so please subscribe my channel and hit the bell icon, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।
सो फ्रेंड्स, पहले जो हम देखने वाले हैं ये है Crude oil के चार्ट्स और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है। फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 82.38 यूएसडी में। तो आप देख सकते हो ये Crude oil के आपको वीकली कैंडल देखने के लिए मिल रहा है एंड Crude oil जो है अपना जो रेजिस्टेंस है इसको ब्रेकआउट करके अपसाइड जाने के बाद अगेन ये जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है, मतलब कि अभी ये सपोर्ट के जैसा काम करेगा, इसी लेवल के पास अभी ये होल्ड कर रहा है। तो Crude oil तो अभी सही जगह पे है, क्योंकि Crude oil की महंगाई अगर बढ़ जाता है तो हमारी इंडियन मार्केट के लिए खतरा होता है, क्योंकि आपको भी पता है कि मिडिल ईस्ट में जो इसराइल एंड ईरान है दोनों का काफ़ी ज़्यादा वार चल रहा था, राइट। एंड उसी कारण हम लोगों को देखने के लिए मिला कि Crude oil का प्राइस अपसाइड जा रहे थे, राइट। क्योंकि जो हम लोग Crude oil जो इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, इंडिया जो Crude oil इंपोर्ट करते हैं सबसे ज़्यादा मिडिल ईस्ट से ही करते हैं। अगर मिडिल ईस्ट में दोनों में वार बढ़ जाता है, ठीक है, अभी तो फिलहाल दोनों में चुपचाप है, थोड़ा शांत है, लेकिन फिर से अगर टेंशन बढ़ जाता है, दोनों एक दूसरे के ऊपर फिर से अटैक करते हैं, तो दोस्तों आपको Crude oil के प्राइस में फिर से आपको महंगाई देखने के लिए मिलेगा, जो हमारी इंडियन मार्केट के लिए खतरा है, ठीक है। लेकिन अगर हम ओवरऑल अभी जो फिलहाल का कंडीशन बता रहे हैं, ठीक है, फिलहाल जो है अभी सही है, और थोड़े ग्लोबली जो इसराइल एंड ईरान का जो वार हो रहा है, ठीक है, इन सारे चीज़ों को भी आपको थोड़ा, ठीक है, देखना है, ओके। तो चलिए अभी हम देखते हैं डॉलर इंडेक्स के चार्ट। तो आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स जो है अभी फिलहाल ट्रेड कर रहा है 106.128 यूएसडी में। एंड डॉलर इंडेक्स में भी हम लोगों को अगले वीक देखने के लिए मिला कि अपना ये जो रेजिस्टेंस है इसको ब्रेकआउट किया एंड इसी के पास अभी ये ट्रेड करा है। अगर हम इसको डेली कैंडल में जाएंगे तो कुछ दिनों से एक ही रेंज में अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो चलिए अभी जो हम नेक्स्ट देखने वाले हैं ये है इल का चार्ट। तो इल जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 4.615 पीसीटी में एंड इल भी अपना जो रेजिस्टेंस है इसको ब्रेकआउट करके काफी अपसाइड गया है, आप देख सकते हो, ठीक है।
तो अगर यील्ड, ठीक है, और भी अपसाइड मूवमेंट करता है सो ये हमारे इंडियन मार्केट के लिए अच्छा नहीं है। अगर यील्ड, ठीक है, इधर ही अपने आप को पॉज करने के बाद नीचे की तरफ आता है तो दोस्तों इंडियन मार्केट के लिए अच्छा है, ठीक है। तो आपको ग्लोबली ये जो crude oil, dollar index and yield का चार्ट्स को भी आपको फॉलो करना है। तो चलिए अभी हम MSCI इमर्जिंग मार्केट को देखते हैं जो हमारे इंडियन मार्केट को सपोर्ट करता है। तो आप देख सकते हो MSCI इमर्जिंग मार्केट जो है फिलहाल ट्रेड कर रहा है 39.71 यूएसडी में एंड MSCI इमर्जिंग मार्केट में भी आपको, ठीक है, इधर जो रेजिस्टेंस है इसी रेजिस्टेंस से इसको रिजेक्शन मिला एंड ये नीचे की तरफ फॉल हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों MSCI इमर्जिंग मार्केट में भी हम लोगों को डाउनफॉल देखने के लिए मिल रहा है। तो चलिए अभी हम निफ्टी के चार्ट्स को देख लेते हैं। तो निफ्टी जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 22,147 पे। तो निफ्टी का ये वीकली कैंडल आप देख सकते हो और पिछले वीक हमने एनालिसिस किए थे कि Nifty 50 इंडेक्स में टॉप में आपको एक शूटिंग स्टार कैंडल दिखने के लिए मिल रहा है जो कि एक बियरिश रिवर्सल कैंडलस्टिक pattern है। तो दोस्तों टॉप में हम लोगों को बियरिश रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न्स भी देखने के लिए मिला एंड उसके साथ ग्लोबली, ठीक है, ग्लोबली जो मिडिल ईस्ट में जो वार हो रहा है, ठीक है, उसका भी इम्पैक्ट मार्केट में पड़ रहा है एंड दोनों को मिला के आपको देखने के लिए मिला कि Nifty 50 इंडेक्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ। अगर हम इसको डेली में कन्वर्ट करेंगे तो डेली में आप क्लियर देख सकते हो, ठीक है। तो डेली में कंटिन्यू ये गैप डाउन ओपन होकर नीचे की तरफ फॉल हो रहे थे एंड लास्ट जो डे है मतलब कि फ्राइडे के कैंडल आप देख सकते हो, ठीक है, थोड़ा गैप डाउन ओपन होने के बाद ये पॉजिटिव अपसाइड मूवमेंट। तो ये जो आपको, ठीक है, ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला ये मैंने सपोर्ट लेवल दिया था जो कि 21,876 से लेके 21,961 का लेवल्स, राइट। तो आप देख सकते हो ये जो आपको वीकली कैंडल देखने के लिए मिल रहा है, वीकली कैंडल इसके नीचे, ठीक है, लो लगाया। अगर हम इसका लो को देखेंगे तो ये जो कैंडल आपको देखने के लिए मिला है ये लो लगाया 21,717 का। लो लगाने के बाद इसी जगह, ठीक है, इसी सपोर्ट लेवल पे लो लगाने के बाद ये अपसाइड गया है। तो दोस्तों अभी जो है ओवरऑल अगर हम बोलेंगे Nifty 50 इंडेक्स का चार्ट सही है, ओके। तो चलिए इसका हम मंथली कैंडल भी देख लेते हैं। तो ये आप मंथली कैंडल देख सकते हो, तो मंथली कैंडल का तो अभी तक क्लोजिंग नहीं हुआ है, ठीक है, और भी 10 डेज बाकी है। तो अपसाइड में ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला है 22,500 से 600 का लेवल्स, ये Nifty 50 का अभी ये रेजिस्टेंस लेवल। और मिडिल ईस्ट में अगर फिर से वार बढ़ जाता है, फिर से दोनों दूसरे के ऊपर अटैक करते हैं तो ग्लोबली इम्पैक्ट पड़ेगा और हमारी इंडियन मार्केट में भी काफ़ी इसका असर पड़ेगा। तो ये अगर होता है तो Nifty 50 जो है अपना सपोर्ट लेवल को नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करके आ सकता है। एंड ये जो आपको लेवल दिखने के लिए मिल रहा है जो कि मैं बता देती हूँ, जो कि है 21,193 से लेके 21,000 का लेवल्स, ठीक है। तो हो सकता है Nifty 50 इस लेवल तक भी आ सकता है। तो आपको Nifty 50 इंडेक्स के चार्ट्स को भी देखना है। तो ओवरऑल जो है Nifty 50 अभी सही जगह पे है, ओके। तो चलिए अभी हम Banknifty के चार्ट्स को देख लेते हैं।
तो Banknifty जो फिलहाल ट्रेड करे 47,574 पे, तो Banknifty का ये आप वीकली कैंडल देख सकते हो। और Banknifty का जो हमने सपोर्ट लेवल आपको दिए थे, ठीक है, ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला है जो कि है 46,122 से लेके 46,257 का लेवल्स। आप देख सकते हो Banknifty जो है लो जो लगाया ऑलमोस्ट इसी लेवल के पास लो लगाया, ठीक है। एंड Banknifty में भी हम लोग लास्ट वीक जो है एनालिसिस किए थे कि Banknifty में आपको टॉप में एक ग्रेपस्टोन डोजी देखने के लिए मिल रहा है जो कि एक बियरिश रिवर्सल कैंडलस्टिक पैटर्न है और उसके साथ ही ग्लोबली इम्पैक्ट पड़ने के कारण Banknifty में भी हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने के लिए मिला, राइट। अगर हम इसको डेली में कन्वर्ट करेंगे तो डेली में आप देख सकते हो Banknifty में कंटिन्यू गैप डाउन ओपन होकर नीचे की तरफ फॉल किया एंड लास्ट डे मतलब फ्राइडे के दिन आप देख सकते हो गैप डाउन ओपन होने के बाद, ठीक है, ये आपने आपको संभाल लिया एंड फिर से अगेन ये अपसाइड गया है। तो ओवरऑल जो है Banknifty अभी सही जगह पे है एंड सिमिलर वही बात है Nifty 50 में मैंने जो बताया ग्लोबली अगर मिडिल ईस्ट में वार बढ़ जाता है Banknifty जो अपना ये सपोर्ट लेवल है इस सपोर्ट लेवल को नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करके आ सकता है, जो ये आपको लेवल देखने के लिए मिला जो कि है 44,800 का लेवल, तो इस लेवल तक भी आ सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर हम बोलेंगे तो Banknifty अभी सही जगह पे है, ओके। एंड अपसाइड में जो लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है जो कि है 48,300 से लेके 48,500 का लेवल्स, ये लेवल्स अभी Banknifty का रेजिस्टेंस लेवल है, ओके। तो चलिए इसका हम मंथली कैंडल्स भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये Banknifty का मंथली कैंडल्स भी आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। तो मंथली कैंडल्स भी अभी तक इनकम्प्लीट है, तो ओवरऑल जो है Banknifty अभी सही जगह पे है। तो चलिए अभी हम पिछले जो जो स्टॉक्स दिए थे उन सारे स्टॉक्स का एक झलक देख लेते हैं। सो, हमने पिछले एक जो जो स्टॉक्स दिए थे उनमें से जो पहला स्टॉक्स था ये था सेल। तो आप देख सकते हो ये सेल का चार्ट है। तो चलिए कौन से कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे, तो ये जो आपको ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिले इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे। उसके बाद नेक्स्ट कैंडल आप देख सकते हो अभी ये रिटेस्ट लेवल के पास आए हैं, तो ये स्टॉक्स में अभी भी स्विंग अपॉर्चुनिटी है, तो ये स्टॉक्स को आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए अभी भी देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टॉक्स देखते हैं। तो नेक्स्ट जो हमने स्टॉक्स दिए थे ये था पेट्रोन। तो आप देख सकते हो ये पेट्रोन के चार्ट्स है। तो ये जो स्टॉक्स है, ठीक है, ये आपको ब्रेकआउट कैंडल्स जो देखने के लिए मिल रहा है इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे। उसके बाद नेक्स्ट कैंडल आप देख सकते हो, ठीक है, ऑलमोस्ट इसी लेवल के पास ही अभी ये ट्रेड कर रहा है। तो, तो ये स्टॉक्स पे भी अभी भी आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। तो लास्ट जो हमने स्टॉक्स दिए थे ये था मैक्स फाइनेंशियल। तो ये स्टॉक्स, ठीक है, ब्रेकआउट अभी तक नहीं दिया है, ब्रेकआउट देने की कंडीशन में है, तो ये स्टॉक्स को अभी भी आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो। जब भी ये स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट देगा, ठीक है, तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। मतलब कि ब्रेकआउट कैंडल्स की वीकली में क्लोजिंग देखना आपके लिए जरूरी है, ओके। और ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला है जो आप देख सकते हो 1033 से लेकर 1058 का लेवल्स। सो आई होप कि आपको क्लियर हो गया। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट वीक के लिए Best Stocks को देख लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, आज का जो पहला स्टॉक्स है यह है इंडस टावर और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है। फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 351.40 रुपीज़ में। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है ये एक रिवर्सल Breakout stocks है, बिकॉज आप देख सकते हो ये स्टॉक्स ने अपना एक स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया है। अगर हम इसको मंथली चार्ट्स पे कन्वर्ट करेंगे तो मंथली में आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है, ठीक है, काफ़ी अपसाइड मूवमेंट किया था। अगर हम देखेंगे तो ये स्टॉक्स ने हाई लगाया फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, उसके बाद ये स्टॉक्स में गिरावट हुआ एंड फाइनली ये स्टॉक्स अपना एक स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया है। तो ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है स्विंग हाई का लेवल, जो कि है 318 से लेके 326 का लेवल। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स काफ़ी अपसाइड से नीचे गिरने के बाद, ठीक है, इस जगह हाई लगा है 2019 में। हाई लगाने के बाद ये स्टॉक्स अगेन अपना स्विंग हाई के पास गया, लेकिन स्विंग हाई को ब्रेकआउट नहीं कर पाया एंड अगेन ये स्टॉक 2024, दैट मीन्स 2019 से लेके 2024, ठीक है, आफ्टर 5 इयर्स के बाद ये स्टॉक्स अपना एक स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया है। और ये स्टॉक 200 एसएमई के ऊपर भी है एंड इधर आपको एक चार्ट पैटर्न्स भी देखने के लिए मिल रहा है जिसको हम बोलते हैं डब्लू पैटर्न्स एंड इसी डब्लू पैटर्न्स का ब्रेकआउट भी आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो चलिए अभी हम ब्रेकआउट कैंडल्स को देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये आपको ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिल रहा है। तो ब्रेकआउट कैंडल्स की अगर हम वॉल्यूम देखेंगे तो आप देख सकते हो ब्रेकआउट कैंडल्स की वॉल्यूम भी सही है एंड ओवरऑल अगर हम देखेंगे स्टॉक्स के वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है। ओके, तो चलिए इसका मंथली कैंडल्स भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो मंथली कैंडल्स भी अपना एक स्विंग हाई के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अभी तक मंथली कैंडल्स का तो क्लोजिंग नहीं हुआ है, बट इस स्विंग हाई के ऊपर ही, ठीक है, मंथली कैंडल्स भी ट्रेड कर रहा है। और मंथली में भी ये चार्ट पैटर्न्स काफ़ी अच्छा से आपको देखने के लिए मिल रहा है, डब्लू पैटर्न्स, राइट। एंड इसी डब्लू पैटर्न्स का मंथली कैंडल्स में भी इसने इस लेवल के ऊपर ही ट्रेड करा है। सो, दोस्तों ये स्टॉक्स में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। ये जो आपको ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिल रहा है, इस ब्रेकआउट कैंडल्स की नेक्स्ट कैंडल में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो एंड ब्रेकआउट कैंडल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है। तो टारगेट के हिसाब से आप इसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट कीजिए। तो जो स्विंग हाई आपको देखने के लिए मिलेगा उसी स्विंग हाई को आप फर्स्ट टारगेट के हिसाब से देख सकते हो। जो स्विंग हाई आपको देखने के लिए मिलता है तो इस स्विंग हाई को आप फर्स्ट टारगेट के हिसाब से देख सकते हो एंड सेकेंड स्विंग हाई को आप सेकेंड टारगेट के हिसाब से देख सकते हो। तो अगर आपको टारगेट, ठीक है, टारगेट निकलने में प्रॉब्लम होता है तो आप इसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट कीजिए। जो स्विंग हाई आपको देखने के लिए मिलेगा बहुत इजीली आप स्विंग हाई को टारगेट के हिसाब से देख सकते हो। तो दोस्तों ये स्टॉक्स में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टॉक्स देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट जो स्टॉक्स है ये है मदर्स और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है। फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है one hundred twenty seven point zero five rupees में। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है और ये स्टॉक्स का जो ऑल टाइम हाई लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है जो कि है 121 से लेकर 125 का लेवल्स। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है काफ़ी नीचे से अपसाइड आया है एंड इस जगह जो हाई लगा है 2017 में, ठीक है, 2017 में हाई लगाने के बाद ये स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ एंड अगेन ये स्टॉक्स इसी जगह पे गया एंड फाइनली 2024 में अपना ये ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है।
That means after seven years के बाद ये स्टॉक्स ने अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है और ये स्टॉक 200 एसएमई के ऊपर भी है। एंड इधर आपको एक चार्ट पैटर्न्स भी देखने के लिए मिल रहा है जिसको हम बोलते हैं डब्लू पैटर्न्स एंड इसी डब्लू पैटर्न्स का ब्रेकआउट भी हुआ है। और दोस्तों ये स्टॉक्स जब इस लेवल पे अपने आप को होल्ड कर रहे थे तभी ये स्टॉक्स मैंने बहुत पहले आप लोगों के साथ एनालिसिस किए थे कि ये स्टॉक्स को आप अपने नज़र में रख सकते हो, वॉच लिस्ट में रख सकते हो। एंड फाइनली ये स्टॉक्स में हम लोगों को ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है, राइट। तो चलिए इसका हम मंथली चार्ट्स भी देख लेते हैं। तो मंथली में भी आप देख सकते हो ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। एंड मंथली में भी, ठीक है, इधर चार्ट पैटर्न्स बहुत अच्छा से आपको देखने के लिए मिल रहा है जिसको हम डब्ल्यू पैटर्न्स बोलते हैं, राइट। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है, ये स्टॉक्स का अगर हम वॉल्यूम देखेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी सही है एंड ये ब्रेकआउट कैंडल्स के आप वॉल्यूम भी देख सकते हो। तो दोस्तों ये स्टॉक्स में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। ये जो आपको ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिल रहा है, इस ब्रेकआउट कैंडल्स की नेक्स्ट कैंडल में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड ब्रेकआउट कैंडल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है एंड टारगेट के हिसाब से आप one is to three and one is to four को आप देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टॉक्स देख लेते हैं। तो नेक्स्ट जो स्टॉक्स है ये है बीपीसीएल और ये वीकली टाइम फ्रेम पे फिलहाल जो ट्रेड करा है 585.80 रुपीस में। तो दोस्तों ये एक रिटेल स्टॉक्स है बिकॉज आप देख सकते हो ये स्टॉक्स ने अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट देके काफ़ी अपसाइड जाने के बाद अगेन ये स्टॉक्स अपना, ठीक है, ऑल टाइम हाई के पास ही ये क्या कर रहा है, रिटेस्ट करने आया है। और दोस्तों ये जो स्टॉक्स है इस जगह जो हाई लगा है 2017 में, उसके बाद फाइनली ये स्टॉक 2024 में, ठीक है, आफ्टर सेवन ईयर्स के बाद अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है। और ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है जो कि है 533 से लेकर 543 का लेवल्स। और जब ये स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट दिया था तभी ये स्टॉक्स बहुत पहले मैंने आप लोगों के साथ एनालिसिस किए थे एंड फाइनली हम लोगों को फिर से ये स्टॉक्स में डिटेल्स देखने के लिए मिल रहा है, राइट। और ये स्टॉक 200 एसएमई के ऊपर भी आप देख सकते हो। तो चलिए इसका हम मंथली चार्ट भी देख लेते हैं। तो मंथली में भी आप देख सकते हो ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट देने के बाद इसी के पास मंथली में भी ये अपने आप को होल्ड कर रहा है, राइट। तो चलिए अभी हम ये स्टॉक्स के वॉल्यूम भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी अच्छा है। जब प्राइस अपसाइड मूवमेंट कर रहे थे तो इसके साथ साथ वॉल्यूम भी साथ दे रहे थे, राइट। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है इसी लेवल के ऑलमोस्ट कितने पास आए थे। तो ये स्टॉक्स में अभी स्विंग अपॉर्चुनिटी है, तो ये स्टॉक्स को आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो, ठीक है। ये जो आपको कैंडल्स देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, नेक्स्ट कैंडल अगर आपको थोड़े और भी नीचे मिलता है तो और भी अच्छा है। तो ये स्टॉक्स में तभी आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो एंड इस लेवल के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है एंड टारगेट के हिसाब से आप one is to three and one is to four को आप देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टॉक्स देख लेते हैं। सो नेक्स्ट जो स्टॉक्स है ये है आईओसी और ये वीकली टाइम फ्रेम पे फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 166.65 रुपीज़ में। तो दोस्तों ये स्टॉक्स भी एक रिटेल स्टॉक्स है बिकॉज आप देख सकते हो ये स्टॉक्स ने अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट देके काफ़ी अपसाइड गया है एंड ये स्टॉक्स में फिर से हम लोगों को रिटेस्ट देखने के लिए मिल रहा है, राइट। तो अगर हम ओवरऑल चार्ट्स का व्यू देखेंगे तो आप देख सकते हो ये स्टॉक्स का ऑल टाइम हाई है जो लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है 146 से लेके 151 का लेवल्स, राइट। तो चलिए चार्ट्स को पहले हम जूम करके देख लेते हैं एंड आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है 200 एसएमई के ऊपर भी है।
तो ये जो स्टॉक्स है अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट देने के बाद अपसाइड गया एंड अगेन ये स्टॉक जो है इसी लेवल के पास आप देख सकते हो रिटेस्ट करने आया एंड इसी के पास अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो चलिए अभी हम इसके वॉल्यूम भी देख लेते हैं। तो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी आप देख सकते हो, जब प्राइस अपसाइड मूवमेंट कर रहे थे तो इसके साथ साथ वॉल्यूम भी साथ दे रहे थे, राइट। तो अगर हम इसका मंथली चार्ट्स भी देखेंगे तो मंथली में भी आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट देने के बाद मंथली में भी ये स्टॉक्स, ठीक है, अपना जो ऑल टाइम हाई के ऊपर ही अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो दोस्तों ये स्टॉक्स में तभी आपको स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना है जब ये स्टॉक्स और भी थोड़े बहुत नीचे की तरफ अगर आते हैं, क्योंकि अगर आप, ठीक है, और भी नीचे की तरफ लेते हो तो इसमें आपका स्टॉप लॉस भी कम होता है, राइट। अगर आप इस जगह ट्रेड ले लेते हो तो ऐसे में आपका स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा हो सकता है, बिकॉज आपको ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है इसके नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है। तो ये स्टॉक्स अगर और भी थोड़े नीचे की तरफ आते हैं तभी आपको इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना है एंड टारगेट के हिसाब से आप one is to three and one is to four को आप देख सकते हो। तो चलिए अभी हम दो ऐसे स्टॉक्स देखेंगे जो अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिया है बट ब्रेकआउट देने के कंडीशन में है, तो आप ये दो स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में रख सकते हो। तो ये जो स्टॉक्स है ये है सेलान और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है, फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है सिक्स हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ में। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है आप ये स्टॉक्स का ऑल टाइम हाई आप देख सकते हो एंड ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई के पास ही ट्रेड कर रहा है बट अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट नहीं दिया है। एंड ये स्टॉक्स ने इस जगह जो हाई लगा है 2014 में, 2014 में हाई लगाने के बाद ये स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हुआ। उसके बाद ये स्टॉक्स काफ़ी टाइम से अपने आप को एक रेंज में, ठीक है, होल्ड कर रहे थे एंड फाइनली इस रेंज का ब्रेकआउट देने के बाद ये स्टॉक्स अगेन अपना ऑल टाइम हाई के पास आया है, ठीक है। तो 2014 से लेके 2024 दैट मीन्स 10 ईयर से ये स्टॉक्स इसी लेवल के नीचे ही ट्रेड कर रहा है एंड ये स्टॉक्स फिर से अपना ऑल टाइम हाई के पास आए हैं। तो अभी देखना ये है कि ये स्टॉक्स, ठीक है, अपने आप को इस जगह कितने टाइम तक होल्ड करता है, होल्ड करने के बाद इस लेवल का ब्रेकआउट देता है और ये स्टॉक 200 एसएमई के ऊपर भी है। तो चलिए पहले हम चार्ट्स को जूम करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है अपने ऑल टाइम हाई के पास ही ट्रेड करे। अगर हम इसका वॉल्यूम भी देखेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी सही है, ओके। तो ये स्टॉक्स में अगर आपको कुछ टाइम बाद आप देख सकते हो कि ये स्टॉक्स काफ़ी नीचे से अपसाइड गया है, तो हो सकता है कुछ टाइम बाद अपने आप को होल्ड करने के बाद इस लेवल का ब्रेकआउट दे। तो वीकली कैंडल में अगर आपको इस लेवल के ऊपर, ठीक है, ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिलता है तो तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो एंड ब्रेकआउट कैंडल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना होता है। तो चलिए अभी हम इसका मंथली चार्ट भी देख लेते हैं। तो मंथली में भी आप देख सकते हो ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई के पास ही ट्रेड कर रहा है, राइट। तो ये स्टॉक्स को आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो, जब भी ब्रेकआउट देगा तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट एंड लास्ट स्टॉक्स देख लेते हैं।
तो नेक्स्ट जो स्टॉक्स है यह है हिंदालको। वीकली टाइम फ्रेम पे हम फिलहाल जो ट्रेड करें 614.75 रुपीस में। तो ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई के पास ही ट्रेड करा है, बट ये स्टॉक्स का रेंज, अ, थोड़ा छोटा है। अगर हम इसको मेज़र करेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स का जो रेंज है 784 डेज। और आपको भी पता है कि वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर हम लोगों को जो रेंज मतलब कि मिनिमम रेंज चाहिए ये 1200 दिन का रेंज चाहिए, लेकिन इधर 1200 दिन से कम रेंज का है, राइट। और दोस्तों अगर आपको वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर स्ट्रेटजी जानना है कि किस स्ट्रेटजी के ऊपर हम स्टॉक एनालिसिस करते हैं तो इसके ऊपर फुल वीडियो है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो अगर हम इसको मंथली में कन्वर्ट करेंगे तो मंथली में भी आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है अपना ऑल टाइम हाई के पास ही ट्रेड कर रहा है। तो चलिए अभी हम ये स्टॉक्स के ठीक है वॉल्यूम भी देख लेते हैं। तो देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी सही है और ये जो स्टॉक्स है 200 SMA के ऊपर भी है। तो ये स्टॉक्स में अगर ब्रेकआउट आपको कुछ टाइम बाद या फिर नेक्स्ट वीक आपको देखने के लिए मिले कि ये स्टॉक्स अपना इस लेवल को ब्रेकआउट देकर क्लोजिंग दिया है, तो दोस्तों ये स्टॉक्स में तभी आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड ब्रेकआउट कैंडल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है एंड टारगेट के हिसाब से आप one is to three and one is to four को आप देख सकते हो।
सो फ्रेंड्स आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गया है कि इन सारे स्टॉक्स को सिलेक्ट करने की क्या रीज़न है। और लास्ट में मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ, इस वीडियो में मैं जो भी स्टॉक्स आप लोगों के साथ एनालिसिस करती हूँ इसमें मेरे खुद के एनालिसिस और मेरे खुद के ओपिनियंस होते हैं। तो जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो उसके पहले आप जरूर एनालिसिस कीजिएगा, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और कोई भी कन्फ्यूजन रहे वीडियो रिलेटेड तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे कोई लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.